हालो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चानल किचन कुकिंग इड स्मार्ट टेप्स आज की वीडियो में हम बनाएंगे बिना खोए बिना काजी और बिना क्रीम के और बहुती कम समान से मटपनी की सबजी और वो भी बिलकुल बनेगी रेस्टोरेंट स्टाइल में जिसे आप बहुत कम टाइम में बहुत कम इंगरीडियन्ट से महमानों के आने पर भी बनाएंगे तो ऐसा लगेगा कि किसी होटल या रेस्टोरेंट से बनवाईए यानि मंगवाईए और खाने में भी इतनी बड़िया लगेगी इतनी लजीज लगेगी कि जो एक बार खाएगा वो बार बार ज़रूर मंग के खाएगा तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो इसे बनाने के लिए मैं ले रहे हूँ सबसे पहले पनीर जो की इसका मेन इंग्रेडियन्ट है मटब पनीर का पैन में डालेंगे ओयल और ये रिफाइंड ओयल है इसके साथ में आप चाहें तो डो टेबल स्पून बटर एड़ कर सकते हैं फ्लेवर के लिए लेकिन ऐसे भी ये अच्छी बनती है बहुत ज़रत नहीं पड़ती है बटर की पनीर को मैंने काटा है स्कुया शेप में अब यहां पर आप चाहें तो पनीर को बिना फ्राइ करें भी इसमें डाल सकते हैं लेकिन अगरम पनीर को फ्राइ करके डालेंगे तो सबजी का टेस्ट बहुत बढ़के आएगा पनीर का टेस्ट बहुत बढ़के आएगा सबजी बिजेगा मेरी वाइस थोड़ी सी ठीक नहीं निकल रही है तो पनी को हमने किया है शेलो फ्राय लो फ्लेम पे वेवर्कुल तीन से चार मिनट हम इसका कलर बदलने तक हम इसको फ्राय कर लेंगे पलट पलट के हमने चाहँ तब से इसको सेक लिया है हलका हलका ओपर से आज को मैंने लंबा लंबा रफली काट लिया है मोटा मोटा काट लिया है अधा मिनट के करीब लो फ्लेम पर हम इसको फ्राय कर लेंगे थोड़ा सा पिंक कलर होते हैं हम इसमें डालेंगे अब 8 से 10 कलिया मैंने लसन की डाली है इसमें और साबुती लेसन डाला है हमने एक तेबल स्पुन अदिर इसे मैंने कद दूक कर लिया है आप चाहें तो इसको पेश्ट बनाके भी डाल सकते हैं मिक्स कर लेंगे जिसके डाल रहे हूं कट करके इसके टॉप और बॉटम बाइनि कट करके इसमें डाला है और सारी चीज़ें अच्छे से मेक्स करके ढख करके हम 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसको पकने देंगे सॉफ्ट होने तक अगर आप इसमें काजू एड़ करना चाहते हैं तो आप इस टाइम पे इसमें काजू डाल सकते हैं लेकिन इस सबजी में मता पनीर में जितने कम इंग्रीडियंट्स हो उतना ही इसका टेस्ट जादा बढ़के आता है क्योंकि हर सबजी का एक अलग फ्लेवर आता है तो इसका भी अलग एक टेस्ट होता है तो इसमें जादा इंग्रीडियंट्स की जरत नहीं पड़ती है तो ठक करके लो फ्लेम पे इसको 8-10 मिनट कुक होने देंगे 10 मिनट की करीब हो गया है तो देखी चेक कर लेते हैं प्याज लसन और अदर्ग वगेर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है मिक्सी के जार में इनको निकाल लेते हैं और इनका बना रहा है हमें एक पेस्ट अधर पर बहुत अच्छा है गाज सबसे पहले डाल रहे हैं एक टेबल स्पून लालमेच पॉडर ये कश्मीरी लालमेच है देल टेबल स्पून धनिया पॉडर जब मसाले डाल रहे हो तो या तो गैस बंद कर दीजे या फिर बिलकुल लो फ्लेम पे कर दीजे नहीं तो मसाले जल सकते हैं अब डालेंगे आधर टेबल स्पून हल्दी पॉडर हल्दी पॉडर और धनिया आप बाद में भी डाल सकते हैं जब हम मसाला पका चुके होंगे उससे क्या होगा कि हल्दी का कलर जदा नहीं आएगा लेकिन अगर आपको ज़्यादा हलती का कलर चाहिए तो आप पहले डाल दीजिए मसालों में मसालों के साथ तो मसाले हमने मिक्स करके कुछ सेकिंद्स भून लिया है अब डालेंगे जो हमने पेस्ट बना के रखा है प्याज लसन अदरका तो इसको डालके हम मसाले के साथ फ्राय कर लेंगे भून लेंगे अच्छे से लो फ्लेम पे तब तक इसको फ्राय करेंगे जब तक इसमें से तेल रिलीज ना हो जाए और ये पक जाएंगे अच्छे से मसालों के साथ साइट पर देखिए इसमें से थोड़ा-थोड़ तेल रिलीस भी होने लगा है अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी तो मैंने मिक्सी के जार में ही घुमा के इसमें पानी डाल दिया है और रिलीस होने तक हम इसको ढख करके कुप कर लेंगे लो फ्लेम पर 7-8 मिनट के ल कि अब ब्हुते हैं बोजन मटर ले रहे हैं तो आपको बॉयल करने के बिएक हुष धरर नहीं है आप उसे ही यूज कर सकते हैं वाइल करने से कि जो मटर शर्इंक होती है जब हम पहले बूने जो डूने है तो वह सिरा हो जो फूने लिए और बूने नहीं होती है आप रह तो उसके सभी मेंट छोपर हैं औरम डिला किव द्रबिद टामाटर से अच्छा पूं जाए ख़क के थार कि भी जाए तो एक ग्रेवी के ACCORDING हो चाहते हैं तो आप पानी डालेंगे मैं आप तिक ग्रेवी बनाना चाहते है तो आप कम पानी डाले पतली ग्रेवी के लिए है जादा पाइन डालना होगा, तो मुझे थोड़ी सी ठीक ग्रेवी बनानी है, तो मैंने एक ही गिलास पानी डाला है, और पाइन डाल के, यहां मैंने डाला है, तेल टेबल स्पून नमक और अच्छे से मिक्स कर देंगे, और ढख करके हम ग्रेवी क पक चुकी है अब इसके अंदर हम डालेंगे पनीर को जो हमने प्राय किया है पनीर के पीसिस को डाल करके 5-7 मिनट पका लेंगे ताकि उसमें भी जो सबजी है ग्रेवी का जो फ्लेवर है वो एबसॉब हो जाए एक टेबल स्पून गरम मसाला डाल रहे हैं यहां पर मिक्स कर देंगे और ढख करके पका लेंगे 5-6 मिनट तो देखे चेक कर लेते हैं और एक्टम से इसका कलर जो है रेडिश कलर आया है बहुत बढ़िया एक्टम बनकर के तयार हुए पनीर के पीसिस भी पग गए है बहुत अच्छी सबजी देखे बिना क्रीम बिना काजू और बिन खोई के हमने बनाई है एकदम रेस्ट्रेंट स्ट्राइल से बहुत बढ़िया बनकर के तयार हुए है इसे सर्व कर लेते हैं तो देखे हमारी मटा पने के सबजी बनकर के एकदम तयार है हरे दुनी से से गार्निश करेंगे तो देखे कितनी बढ़िया बनकर के रेस्ट्र बहुत असान सी रेसीपी है और बहुत जल्दी बनने वाली सबजी है यह तो वीडियो अगर आपको पस नहीं तो वीडियो को फ्लीस लाइक जरूर कीजिए और ऐसी वीडियो के रिमेरी चैनल को फ्लीस सब्सक्राइब जरूर कीजिए